दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने Paytm एप्लीकेशन में अपना dusra bank account या अपना तीसरा bank account add करना चाहते हैं तो कैसे आप ऐड करेंगे। हमारे पास Paytm एप्लीकेशन है, यहाँ पर मैंने दो bank account add करके रखा है। हम यहाँ पर तीसरा bank account add करेंगे। अगर आपने एक bank account add किया है और आप दूसरा ऐड करना चाहते हैं तो भी आपका यही प्रोसेस रहेगा। सबसे पहले हम चेक बैलेंस बैंक हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर दो बैंक अकाउंट यानी कि तीन bank account add किया है। एक हमारा है Paytm Payment Bank, एक हमारा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और उसी में हमारा एक और अकाउंट है ये। तो मैंने यहाँ पर तीन bank account add करके रखे हैं। हम यहाँ पर एक और bank account add करना चाहते हैं तो कैसे ऐड करेंगे? बस आपको एक बात को याद रखना है कि जो आपका ये मोबाइल नंबर है, यानी कि जिस नंबर से आपका ये Paytm अकाउंट बना हुआ है, यही मोबाइल नंबर आपके बैंक में रजिस्टर होना चाहिए आपके दूसरे बैंक में, फिर आप आसानी से ऐड कर पाएंगे। ऐड करने के लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पर आपको मिलेगा यूपीआई सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सारे बैंक अकाउंट आ जाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड अनदर bank account, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ से ना मिले, जब आपको यहाँ से ना मिले तो आपको यहाँ से बैक आना है, आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा लिंक bank account, आपको इस पर क्लिक करना है। आपके सामने वही ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको नीचे आना है और ऐड अनदर bank account पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका कौन सा बैंक अकाउंट है आपको यहाँ पर देख लेना है, नहीं तो आपको यहाँ पर सर्च भी कर लेना है। हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा, लिंक बैंक अकाउंट सक्सेसफुली, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट ऐड हो गया। अब आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा होगा सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन, तो आपको अपने बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन सेट करना होगा। यूपीआई पिन कैसे सेट करते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर मिलेगा एक सेट यूपीआई पिन, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके एटीएम कार्ड के यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स देना होगा, जैसे अपने एटीएम कार्ड का सबसे पहले छह अंक यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद आपको अपने एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट आपको इस पर क्लिक करना है और अपने एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट आपको डालना होगा, तो हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके पास यहाँ पर एक आ जाएगा, यानी कि आपके एटीएम कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा, यानी कि बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। फिलअप होने के बाद यहाँ से आपको राइट करना है। अब यहाँ पर मिल जाएगा set four digit UPI pin और यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन सेट करना होगा। तो यहाँ से अपना जो भी आप यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं बना लीजिए, यहाँ से देख लीजिए। तो मैंने यहाँ पर अपना यूपीआई पिन बना लिया है। अब यहाँ से आप इसे राइट कर देंगे, आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। जब आपका यूपीआई पिन बन जाएगा फिर अपने बैंक का बैलेंस भी देख पाएंगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ से मिल जाएगा चेक बैलेंस, यहाँ से देख सकते हैं, नहीं तो बैक आ जाना है। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक आने के बाद बैलेंस हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी आपका बैंक अकाउंट आ जाएगा, चेक बैलेंस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जो आप यूपीआई पिन बनाएंगे वो अपना यूपीआई पिन यहाँ पर डाल देना है, उसके बाद राइट कर देना है। जैसे आप राइट करेंगे अभी आपका जो बैलेंस होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से आपने Paytm एप्लीकेशन में dusra bank account या आप तीसरा bank account add कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।